नमस्कार, capital TV की स्पेशल स्टोरी में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ राजप्रीत कौर। कांग्रेस के लिए एक मुसीबत कम होती है कि दूसरी मुसीबत दरवाजे पर दस्तक दे देती है। अब इससे कांग्रेस की बदकिस्मती कहें या फिर बीजेपी की खुशकिस्मती, फायदा दोनों तरफ से बीजेपी को ही हो रहा है। लगातार कांग्रेस नेताओं के पार्टी छोड़ने की वजह से कांग्रेस में भयंकर भगदड़ मची हुई है, लेकिन हिमाचल में कांग्रेस ये देखने की कोशिश कर रही है कि सब कुछ चंगा सी, तो कांग्रेस की इन बातों पर भरोसा करने का समीकरण बैठ नहीं रहा है और हिमाचल में अब कोई भी बड़ा खेल हो सकता है, ये कहना गलत नहीं होगा, क्योंकि एक आवाज कम होती है तो दूसरी आवाज उससे ज्यादा तेजी के साथ कांग्रेस के आगे उठ जाती है और बगावत का रूप भी दिखाती है। Himachalpradesh में भी कुछ ऐसा ही चल रहा है, जिसकी वजह से लगातार कांग्रेस सरकार खतरे में है। तो चलिए आपको भी बताते हैं कि कैसे कांग्रेस बुरी तरह से फंस चुकी है। कांग्रेस की नहीं कम हो रही मुश्किलें, नई मुसीबत से क्या डर गए राहुल, कैसे कांग्रेस का होगा चुनाव में बेड़ा पार, हिमाचल में क्या गिर जाएगी कांग्रेस सरकार। Himachalpradesh में सियासी संकट अभी टला नहीं है। सरकार के मंत्रियों की दिल्ली और Chandigarh दौड़ अभी भी जारी है। प्रदेश सरकार में लोक निर्माण मंत्री Vikramaditya सिंह बीते दिनों अपने वीरभद्र सिंह की प्रतिमा के लिए दो गज भूमि की मांग करते हुए भावुक हो गए थे। अब उन्हीं की तहत मांग सरकार में शिक्षा मंत्री RohitThakur ने भी किया है। RohitThakur के दादा Himachalpradesh के मुख्यमंत्री रहे हैं। प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री डॉक्टर यशवंत सिंह परमार के सक्रिय राजनीति से संन्यास लेने के बाद रामलाल ठाकुर ने ही Himachalpradesh के मुख्यमंत्री के तौर पर कमान संभाली थी। शिक्षा मंत्री RohitThakur का कहना है कि रीस पर पूर्व मुख्यमंत्री दिवंगत वीरभद्र सिंह के प्रतिमा के साथ उनके दादा और प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे दिवंगत ठाकुर रामलाल की प्रतिमा भी स्थापित की जानी चाहिए। ठाकुर रामलाल नौ बार हिमाचल में विधायक बने और तीन बार उन्होंने मुख्यमंत्री का पद संभाला। इसके अलावा वो आंध्र प्रदेश के राज्यपाल भी रहे। RohitThakur ने कहा कि उनका राज्य के विकास में महत्वपूर्ण योगदान रहा। जिस तरह दूसरे मुख्यमंत्रियों ने Himachalpradesh में विकास को आगे बढ़ाया, उसी तरह ठाकुर रामलाल ने भी हिमाचल के विकास को आगे बढ़ाने का काम किया। ऐसे में प्रतिमा लगाने का मापदंड एक ही होना चाहिए। उन्होंने अपने दादा वीरभद्र सिंह के साथ प्रतिमा स्थापित करने की मांग उठाई है।
हिमाचल निर्माता और प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री रहे डॉक्टर
यशवंत सिंह परमार की सक्रिय राजनीति से संन्यास लेने के बाद 28 जून 1977 को रामलाल ठाकुर ने मुख्यमंत्री का पद संभाला। वो 30 अप्रैल 1977 तक मुख्यमंत्री रहे। इसके बाद 14 फरवरी 1980 को दूसरी बार मुख्यमंत्री बने और साल 1982 में वो तीसरी बार मुख्यमंत्री बने। 7 अप्रैल उन्नीस सौ तिरासी तक वो इस पद पर रहे। ठाकुर रामलाल साल उन्नीस सौ सत्तावन, साल उन्नीस सौ बासठ, साल उन्नीस सौ सड़सठ, साल 1980, साल उन्नीस सौ बयासी, साल 1990, साल उन्नीस सौ तिरानवे और साल उन्नीस सौ अट्ठानवे में शिमला जिला के जुब्बल कोटखाई विधानसभा क्षेत्र से विधायक चुने गए। 6 जुलाई 2002 को उनका शिमला में निधन हो गया। वो अपने जीवन में कभी कोई चुनाव नहीं हारे।
मौजूदा वक्त में उनके पोते और सरकार में शिक्षा मंत्री RohitThakur भी जुब्बल कोटखाई से ही विधायक हैं। वहीं दूसरी तरफ खबर ये भी सामने आ रही है कि बगावत करने वाले Vikramaditya की बात आला कमान से हो गई है। दरअसल हिमाचल प्रदेश सरकार के मंत्री Vikramaditya सिंह ने कांग्रेस के केंद्रीय नेतृत्व से बात की है और अब मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू के नेतृत्व वाली सरकार को कथित तौर पर कोई खतरा नहीं बताया जा रहा है। पार्टी सूत्रों ने ये दावा किया है। सूत्रों ने कहा कि कांग्रेस नेतृत्व को मुख्यमंत्री सुक्खू और उनके द्वारा अब तक किए गए कार्यों पर भरोसा है, इसीलिए फिलहाल राज्य सरकार के नेतृत्व में बदलाव संभव नहीं लगता। प्रदेश के राजनीतिक संकट से निपटने में शामिल एक पार्टी सूत्र ने कहा कि सरकार बहुमत में है और वो पूरे पांच साल तक हिमाचल प्रदेश के लोगों की सेवा करेगी और धन बल की मदद से जनादेश को कुचलने का कोई भी प्रयास सफल नहीं होगा। सूत्रों ने कहा कि बागी विधायकों के खिलाफ दल बदल विरोधी कानून के तहत कार्रवाई की गई है। उन्होंने ये भी कहा कि हिमाचल प्रदेश के लोग आया राम गया राम वाली राजनीति को पसंद नहीं करते। सूत्रों ने दावा किया कि दल बदल विरोधी कानून के तहत छह विधायकों को अयोग्य ठहराए जाने के बाद अब सदन में सदस्यों की कुल संख्या बासठ रह गई है और सरकार के पास बहुमत के जरूरी आंकड़े बत्तीस से अधिक विधायकों का समर्थन है। उन्होंने दावा किया कि बागी विधायक माफी मांग रहे हैं और संदेश भेज रहे हैं। सूत्रों ने यह भी कहा कि पूर्व मुख्यमंत्री दिवंगत वीरभद्र सिंह और कांग्रेस की राज्य इकाई की अध्यक्ष प्रतिभा सिंह के पुत्र Vikramaditya सिंह ने पार्टी के वरिष्ठ नेताओं से बात की है और अपने मुद्दों से अवगत कराया है। सूत्रों के मुताबिक मुख्यमंत्री सुक्खू का उद्देश्य बेहतर शिक्षा और स्वास्थ्य के साथ आत्मनिर्भर हिमाचल प्रदेश का निर्माण करना है और वो इस पर लगातार काम कर रहे हैं। हिमाचल प्रदेश में पिछले दिनों राज्यसभा की एकमात्र सीट के लिए हुए मतदान में कांग्रेस के छह विधायकों द्वारा क्रॉस वोटिंग किए जाने के बाद भाजपा ने जीत हासिल की थी और उसके बाद से राज्य में राजनीतिक संकट पैदा हो गया था।
विधानसभा अध्यक्ष कुलदीप सिंह पठानिया ने पिछले दिनों इन छह विधायकों को अयोग्य घोषित कर दिया। विधायकों ने सदन में वित्त विधेयक पर सरकार के पक्ष में मतदान करने के पार्टी व्हीप का उल्लंघन किया था। इन सबके बीच में हिमाचल के मुख्यमंत्री ने बड़ा ऐलान भी कर दिया है। हिमाचल प्रदेश के सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू ने कहा कि एक साल पहले हमने राज्य में कांग्रेस की सरकार बनाई थी। पिछले 14 महीनों की सरकार के दौरान हम पचहत्तर हजार करोड़ रुपए के कर्ज के साथ राज्य की प्रतिकूल वित्तीय स्थितियों से निपटे। हमें प्राकृतिक आपदा का सामना करना पड़ा। चार हजार घर क्षतिग्रस्त हो गए, तेरह हजार घर आंशिक रूप से क्षतिग्रस्त हो गए। हमारी सरकार ने नुकसान का अनुमान लगाया और उन परिवारों की मदद के लिए नियम बदल दिए। एक तरफ तो हिमाचल प्रदेश में कांग्रेस संकट में फंसी हुई है, तो वहीं दूसरी तरफ राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा जहां-जहां पहुंच रही है, नेता पार्टी से अलविदा कह रहे हैं। अब कांग्रेस नेता राहुल गांधी गुजरात पहुंचने वाले थे कि उनसे पहले ही कांग्रेस को जबरदस्त झटका लग गया। दरअसल लोकसभा चुनाव को लेकर इंडिया गठबंधन के साथ तैयारियों में जुटी कांग्रेस को एक के बाद एक झटके लगते जा रहे हैं।
पार्टी को ताजा झटका गुजरात में लगा है, जहां पोरबंदर से विधायक अर्जुन मोढवाडिया ने विधायकी और पार्टी से इस्तीफा दे दिया। उन्होंने 4 मार्च को गुजरात विधानसभा अध्यक्ष शंकर चौधरी को इस्तीफा सौंप दिया है। जानकारी के मुताबिक अब अर्जुन मोढवाडिया अगले कुछ दिनों में बीजेपी में शामिल होंगे। वहीं आगामी लोकसभा चुनाव के साथ होने वाले विधानसभा उपचुनाव में वो बीजेपी उम्मीदवार के तौर पर चुनाव भी लड़ेंगे। मोढवाडिया पूर्व कांग्रेस अध्यक्ष भी रह चुके हैं और दो बार विधायक रह चुके हैं। तीसरी बार वो कांग्रेस के ही टिकट पर 2022 में जीते थे।
मोढवाडिया ने अपने इस्तीफे के पीछे कांग्रेस द्वारा राम मंदिर का न्योता ठुकराए जाना बताया है। उन्होंने कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष MallikarjunKharge को अपना इस्तीफा भेज दिया है। इसमें उन्होंने राम मंदिर के न्योते को ठुकराने की बात का उल्लेख किया है। उन्होंने कहा कि कांग्रेस पार्टी ने न्योता ठुकरा कर भगवान राम का अपमान किया है। राहुल गांधी ने असम में जिस तरह से व्यवहार किया उससे भारत की जनता का अपमान हुआ। बता दें कि इसी साल जनवरी में भी कांग्रेस के एक सीनियर विधायक ने पार्टी से इस्तीफा दे दिया था। तब सी जे चावड़ा ने पार्टी से इस्तीफा दे दिया है। चावड़ा बीजापुर सीट से विधायक हैं। उनसे पहले खंबात सीट से विधायक चिराग पटेल ने कांग्रेस छोड़ी थी। सीजे चावड़ा 2019 के लोकसभा चुनाव में अमित शाह के खिलाफ गांधीनगर सीट से चुनाव लड़ चुके हैं। सीजे चावड़ा को पूर्व मुख्यमंत्री शंकर सिंह बाघेला का करीबी भी माना जाता है। कांग्रेस ने 17 सीटें जीती थी, लेकिन अब तीन विधायकों के इस्तीफे के बाद राज्य में पार्टी के 14 विधायक रह गए हैं। इसी तरह बिहार में भी मंगलवार को पार्टी के दो विधायकों ने इस्तीफा दे दिया। कांग्रेस विधायक मुरारी गौतम और सिद्धार्थ सौरभ इस्तीफा देकर एनडीए में शामिल हो गए। इसके साथ आरजेडी की विधायक संगीता देवी ने भी पाला बदलकर एनडीए का दामन थाम लिया था। बिहार की एनडीए सरकार में डिप्टी सीएम और बीजेपी नेता सम्राट चौधरी ने तीनों को पार्टी में शामिल करवाया। मुरारी गौतम पूर्व में महागठबंधन सरकार में मंत्री रहे हैं और चेनारी विधानसभा से विधायक हैं। वहीं सिद्धार्थ सौरभ विक्रम विधानसभा से विधायक है, जबकि राष्ट्रीय जनता दल की विधायक संगीता देवी मोहनिया से विधायक हैं। यानी कुल मिलाकर चारों तरफ से कांग्रेस बुरी तरह से घिरी हुई है और एक के बाद एक झटका लग रहा है जिसने कांग्रेस की टेंशन बढ़ा दी है। आपका क्या मानना है कमेंट कर हमें जरूर बताएं। तब तक के लिए देखते रहिए CapitalTV. नमस्कार।